रॉकेट में लटका कर मारे हमास की नो कमांडर जंग जीतना है तो जंग दी बन जाओ फरिष्टे की जगा शैतान बन जाओ युद्ध की ये कहावद गाजा पट्टी में हकीकत बन चुकी है पिछले 36 घंटे में गाजा युद्ध फूरी तरह से बदल गया है हालात ये हो गए हैं गाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर हुए भ्यानक रॉकेट हमले में 500 से ज्यादा फिलिस्तीनी और हमास के लोग मारे गए हैं इस हमले की खौपनाक और दर्दनाक तस्वीरों ने पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में कोहराम बचा दिया है इरान, लिबनान, सीरिया, मिस्र, सौधी अरब, जॉर्डन जैसे देशों ने पूरे यॉरप और पच्चिमी देशों को चिताबनी दे दी है कि इसराइल को मुस्लिम देशों की सेनाएं मिलकर तबहा कर देंगी कि हम मुस्लिम सेनाएं इसराइल और अमेरिका को रौंद कर रख देंगी हम आपको आगे बताने जा रहे हैं कि इसराइल की राजधानी तेलवीव में अमेरिका के राजधपदी बाइडन ने इसराइली प्रधान मंत्री बैनियमिन नेतनियाहू से क्या खूपिया वादा किया है और बाइस अरब देशों से जंग करने के लिए अमेरिका ने आखरी मौके पर 500 आपरेशन शुरू कर दिया है पानसो की मौत का बदला जंग में उतरी मुस्लिम सेना अद्वाली और आउ झहान धिया है अद्वाली पर brought दो हूपिया भान सेना कि Two १ था लान ए्थ है उ उन्वान पैस्वाल्वित ऑथ है आखरूद ऐस्वाल्य है और खर लु फ लो, जैना किना किना उन्हें आर एक उन्हार्ण किना बादान एकिनान आदाल अदू वलितकिफ हादिह अम्मा इसराइली सेना पर तीके हमले कर रहे हैं वही दूसरी तरफ इसराइल की IDF यानी इसराइल डिफेंस पोसिस दावा कर रही हैं कि उन्हों ने हमास और हिजगुला के 3000 अड़े तबा कर दी हैं इस खबर पर पूरी डीटेल जानने से पहले आप ये जान लीजिये कि घाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर हुए रॉकेट हमले में 500 से ज्यादा लोगों की मौत के बाद इसराइल क्या कर रहा है और हमास हिजबुला और इरान अब अगले बड़े और घातक हमले के लिए क्या करने जा रहे हैं हुफिया खबरों के मुताबिक लिबनान, हमास और हिजबुला के 2,55,465 लड़ाके इसराइल से आरपार की जंग करने जा रहे हैं हुफिया रिपोर्ट के मुताबिक हमास के 25,000 लड़ाकों ने उत्तरी गाजा में इसराइल के आईडियेफ के खिलाफ जबरदस जंग की तैयारी पूरी कर ली है उत्तरी गाजा से इसराइल की चितावनी के बाद से 10,000 लाग फिलस्तीनी और हमास समर थक भाग चुके हैं खाली हो चुके उत्तरी गाजा में हमास बेसबरी से इसराइल के जमीनी हमले का इंतजार कर रही है खबर आ रही है कि हमास के पास रूस की आंटी टैंक मिसाइले और रॉकेट आ चुके हैं खबर ये भी आ रही है कि एरान ने हमास को हजारों की तादाद में रॉकेट, कम दूरी की मिसाइले और भारी संख्या में ड्रोन दे दी हैं वहीं दूसरी तरफ स्पेशल फोसिस की तरह लड़ने वाले हिस्बुल्ला के 45,000 लड़ाकों को इसराइल पर किसी भी वक्त बड़ा हमला करने के लिए तयार रहने को कहा गया है जबकि इरान ने 5,75,000 सेनिकों को हमले के लिए पूरी तरह तयार कर लिया है इस वक्त इसराइल से आरपार का युद करने के लिए जो अरब देश पूरी तरह से मन बना चुके हैं जरा उन्हें भी जान लीजिए इरान, लेबनान, सीरिया, सौधिय अरब, जॉर्डन, मिस्र वो मुस्लिम देश हैं जो इसराइल को उसी की जमीन पर तभा कर सकते हैं इसराइल भी जानता है कि सत तावन मुस्लिम देशों से उसे जंग में सब्सक्राइब देश जन्ग में सब्सक्राइब देशने किसी जलो इनार दीगर ने में तोने बेगिरें, इने बदानन, तबगवा नकोनन, इस कसानी के नक जड़ीद, फरून गुरू फरून कारा ब इसराइल भी जानता है कि सत तावन मुस्लिम देशों से उसे जंग में सामना करना पड़ सकता है हम आपको बता दे कि इसराइल हमास की जंग में अब तक 46,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है गाजा पट्टी में फिलिस्तीन और हमास के समर्तों को पर इसराइल यमराज बनका तूट पड़ा है उत्तरी गाजा से 10 लाग फिलिस्तीनी और हमास के लोग 14 किलोमेटर दूर दक्षणी गाजा की तरफ भाग गए है डिफेंस एक्सपर्ट के मुताबिक इसराइल बहुती चालाकी से घाजा यूद कर रहा है अब इसे ऐसे समझ सकते हैं कि इसराइली सेना हमास को एक हाद में बम दिखा कर दूसरे हाद से पकड़े तमंचे से मार रही है अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि 7 अक्तूबर के बाद से हमास के कितने कमांडरों को इसराइल के आईडियेफ हवाई हमलों में मार दूसरे है इसराइल के आईडियेफ के दावों के मताबिक इसराइली सेना ने दो और हमास कमांडरों को धेर कर दिया है इस्राइली सेना ने हमास के घाजा सिटी ब्रिगेड में आंटी टैंक गाइडिट मिसाइल के प्रमुक मुहम्मद अवदल्ला और हमास के नेवल कमांडर अकरम हिजाजी को मार गिराया है इससे पहले 17 अक्तूबर को इसराइली सेना ने हमास के कमांडर एमान नौफाल को मार गिराया था नौफाल ने इसराइली सेना और आम लोगों पर कई हमलों को अंजाम दिया 14 अक्तूबर को इसराइली सेना ने हमास के दो बड़े कमांडरों को मार गिराया इसके अलावा हमास के टॉप कमांडर बिलाल अलकद्रा इसराइल हमले में मारा गया है बिलाल दक्षिनी खान यूनिस बटालियन में नहबा बलका टॉप कमांडर था वहीं साथ अक्तूबर को इसराइल पर हमले को लीड करने वाले कमांडर अली कादी को भी इसराइली सेना मार चुकी है अली कादी को मारने का काम इसराइल की इंटर्नल इंटेलिजन्स एजनसी शिन बेट ने किया है इसी तरह हमास का एर फोर्स हेड मुराद अबु मुराद भी इसराइली हमले में मारा जा चुका है इस्राइली फोस इस्लामिक जिहाद हेड़कोर्टर को भी एर स्ट्राइक में धुस्त कर चुकी है इस्राइल सेना गाजा में हमास के तीन हजार अड़ों को तबाह कर चुकी है हमास किडनेप विमन, चिल्डरन, एल्डरली, हलोकास सुर्वाइबल इस्राइल ढुत builders, आधने आधने सरामे नेस एंसी इसन pon Florida 22,ぎå सब्टराइल five utvecklas से 3, 74 जाय कर व्रवी हमारा में खर वश्रवी इस्राइले सनीन है सिर्वाइलोंहित ग्या को बहात लेक्वीवबला को बताऊँ 120 हुवाइल 15,000 Ë दो 24 00,000 गाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर रॉकेट से हमला इसराइल ने किया या फिर फिलिस्तीन इसलामिक जिहाद के लड़ाकों ने लेकिन इतना दे है कि अस्पिताल पर हुए हमले में 500 लोगों की मौत के बार अब अरब युद्ध बनाम यूरप युद्ध हो चुका है हम आज के साथ एरान और हिजबुल्ला जबरदस तरीके से साथ दे रहें इसराइल भी जानता है कि इरान के 5,75,000 सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इसराइल के पास सिर्फ 1,73,000 सैनिक है इसराइल की 4,65,000 की रिजब फोस को जोड़ कर भी इसराइल इरान के आसपास नहीं टिकता है अब देखना होगा कि घाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल में मारे गए 500 से ज्यादा लोगों की मौत का बदला इरान, हिजबुल्ला और हमास कैसे लेते हैं